हलो फिरेंड दे गल्फ टेक्निकल में आपका सौगत है और हमेशा की तरह एक नई वीडियो में आप सबका सौगत करता हूँ आज के जो हमारा टोपिक है जिसा एक भाई ने कमेंड किया कि कंट्रेक्शन लैन के बारे में बताए कि कि मैं कभी कभी एक मोटिवेशनल वीडियो भी बनाता हूँ उन लोगों के लिए जो लोग काफी लोग परेशान है या फस्ट टेम किसी सैट पर जाना चाते है या काफी काफी सोच में पड़े हुए है कि हमें उस सैट पर जाना है कैसे है क्या काम करना होगा कैसे होगा क् सारा कुछ इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगा, इस वीडियो को आप शुरू से आखिर तक जरूर देखेंगे, और हर वीडियो के अंदर आपको कमेंट करना बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि आप जब कमेंट करते हो, उसमें हमें गलतियों का भी एहसास होता है, और हम और अच्छे से वीडियो बनाने का कोशिश करते हैं, और उसको रिसर्च करने का कोशिश करते हैं, क्योंकि जो मैं काफी सालों से साइट पर हूँ, और काफी जादा मैं आप लोगों की दुआ से इस साइट पर आज भी काम कर रहा हूँ, अलग-अलग डिफरेंट साइट तो जो हमें जो knowledge है जो हमारा एक जो experience है वो आप लोगों को मैं share करता हूँ इस वीडियो के माधियम से तो इसलिए आप कभी भी वीडियो देखते हैं तो आप comment जरूर करें अगर आप like नहीं करते हैं कम से कमेंट जरूर करें लेकिन उस कमेंट में आपका कुछ जो question से हो जादा लंबा ना हो तो जैसा की contraction lane अगर हम मैं जैसा for example अगर मैं first time हूँ तो अगर आपको chance लग रहा है contraction lane में तो आप वहाँ पर जाईए आपको कोई भी job जो आया हुआ है जो offer आपके पास आया हुआ है आप कभी भी उसको ठुकराना नहीं चाहिए जैसा for example एक कहावत है कहते है कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है तो मेरे हिसाब से भी यही कुछ है अगर आप कोई भी life के अंदर कोई भी job को या कोई भी आपके जो good opportunity है उसको आप ठुकराएंगे तो मुझे लगता है कि आप बहुत पस्ताएंगे तो मुझे आप लोगों को यही suggest करना है कि कभी भी हम अपने दिल पर ना चले जो हम अपने life में करते हुई आए है अगर आपके पास pocket money है तो हम उसको दिल से अपने तरीके से उसको हम लोग use कर सकते है लेकिन यह दुनिया का जो system है या दुनिया का जो opportunity आपके पास आता ह है जिसे contraction land से या offshore land से या कोई भी land से आपके पास opportunity आता है तो जब हम उसको ठुकराते है तो हम सबसे ज़्यादा गलती यही चीज़ को करते है क्योंकि हमें कभी भी एक option अपने अंदर नहीं रखना चाहिए जैसे for example मेरा कोई मकसद है किने में पुरी life में contraction land में गुजार दूँगा लेकिन ऐसा हम लोगों को सोच नहीं रखना चाहिए कि हर चीज़ को अलग-अलग मज़े चाहिए जैसे मज़ा रता है खाने का मज़ा तो इस तरीके से हम लोगों को हर चीज़ को चखना भी चाहिए ताकि उसमें काफी जादा मज़ा आता है कि हर फिल्ड में अलग अलग फिल्ड में जाने से जो मज़ा मिलता है जो नौलेज मिलता है जो एक्सपरियंस मिलता है वो काफी ज ब्रक्राइब बच्छा जैसे एक बाई ने पुछा इस कि जो फीचर है जैसा ड़क्राक्वर इसके बारे हम में हमें बताईए कंट्रैक्छर्ट जो है वो वो सभसे अच्छा फीचर है हौई की जो दुसरे प्लाइन्ड के according क्योंकि उसमें ना ही कोई chemical होता है ना कुछ ऐसा कुछ ऐसा problem होता है ना health में कोई जादा issues होता है वो इसलिए क्योंकि जो plant के अंदर आपको जो जहरीले जो gas होते है बहुत सारे आपने देखे होंगे crude oil crude oil जो गल्फ में crude oil निकाला जाता है उसके अंदर कितने सारे dangerous gases होते हैं जिसे होता है बेंजिन होता है इतलीन होता है बहुत सारे sulfur होते है तो इससे जो life जो हम लोगों का बहुत short हो जाता है कितने लोगों को बच्चे बच्चे भी नहीं होते हो बच्चे से भी महरूम हो और जे आते हैसे हम लोग ऑल आन्डेस के अंदर ये मैं चुख क्यों रिष्ट होते हैं लेकिन उसमें अओ पोर्ट का नियससे कभी भी आपको शॉर्ट नहें सोचना है शॉर्ट से अरॉप के शुन और उसके अंदर सेफटी को अच्छे से फॉलो करना है और उसके बाद कभी भी आपके पैनिक नहीं होना है कोई भी काम करने के लिए कोई भी साइट पर रहे आपको कभी भी पैनिक नहीं होना है पैनिक मतलब आपको कोई भी टेंशन नहीं करना है अगर आपको कोई family problem है या family से कुछ ऐसा issues है कभी भी आप उसको plan के अंदर जब घुसते हो तो उसको कभी भी हमको निकाल देना चाहिए और उसके बाद जो future है salary है वो काफी अच्छा है लेकिन salary के बारे मैं इसके लिए discuss नहीं कर रहा हूँ कि हर अलग-अलग side का एक अलग-अलग budget होता है एक अलग-अलग salary होती है जिसे 15,000-10,000 ऐसा हर worker से चालू हो जाता है जिसे worker category या labor category में या ऐसा welder category में 20,000-25,000 इस तरीके से maximum तक जाता है तो इसलिए मैं कहा हूँ कि कभी भी आप feature के बारे में जो पूछ रहे हैं या confuse हो या कोई भी first जो बंदा है जो अभी school से पढ़कर आया हुआ है अगर वो जाना चाता है education खतम करने के बाद वो बिलकुल जा सकता है कोई भी side पर कोई भी project में लेकिन एक बात आपको जरू knowledge मिलेगा इसमें आपको एक experience मिलेगा जो experience आपको काफी काम आएगा वो experience कहां कहां काम आता है जिससे आप interview में गए कोई interview में बुलता है कि मेरे को जो candidate चाहिए वो island guest experience वाले ही चाहिए तो अगर आप हर field का experience रखते हो तो आप मुझे नहीं लगता है कि आप कहीं बैट पा अब हो पर contraction line का job निकला तो वहां पर कलाइन जो बोलेगा जो हमारे को candidate चाहिए वो contraction line का civil line का rigor चाहिए या contraction line का rigor चाहिए अगर आपके पास experience है वो आप पट से show कर सकते है और उसके बाद offshore है offshore का भी आगर आपके पास experience है तो वहाँ पर candidate एक आपको requirement निकालने के पाद उस के पास experience है वो ही इस interview को attend कर सकते हैं तो कहने का मतलब यही है कि आपको जहां भी chance मिल रहा है जहां भी आपको opportunity मिल रहा है वहां पर आप जाईए और बिलकुल भी अच्छे से काम करिए अपने आप से कभी भी questions उतना मत के लिए काफी अच्छा है कोई भी interview आप easily पास कर सकते हैं कि कि आपके पस काफी experience है आपके पस काफी जादा knowledge है तो इसलिए आप कोई भी interview को अच्छे से crack कर सकते हैं तोड़ सकते हैं या जैसा बोलो तो आप उसको पास कर सकते हैं तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी अच्छा था और फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और नेस्ट टॉपिक पर जाई ही रूए